बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे Number Theory, उसका लेक्चर हमारे पास इक्कीस है। हमारे चैनल का नाम Asif Mahmood A P mathematics है। यहाँ पे F S C, B S, B S C, M S C mathematics को डिस्कस किया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। हमारे पास Lemma 2 है, if let P and Q are distinct prime number. देखिए हमारे पास P और Q दोनों प्राइम नंबर्स हैं और दोनों आपस में क्या हैं, distinct. P not equal to Q such that A की power P congruous to A mod Q and A की power Q congruous to A mod P, then A की power whole P Q congruous to A mod P Q. देखें आप कॉन्ग्रुअस रिलेशन को लिखते थे dividend dividend congruous to remainder और मोड मॉड एम। आप लिखते थे फॉर एग्जांपल आपके पास था A congruous to B mod M। अब आप देखें ए यहाँ पे आपके पास डिवाइडेंड है और बी आपके पास यहाँ पे रिमाइंडर है। तो आप देखें जब डिवाइडेंड में से आप रिमाइंडर को माइनस करेंगे यानी ए माइनस बी, उसको जो मॉड है वो हमेशा क्या करेगा, divide, M divide A minus B. तो अगर आप देखें m आपके पास यहाँ पे डिवाइज़र है जिसको आप मॉड भी लिखते हैं, mod dividing by dividend dividend minus remainder. ये चीज़ें हम यूज़ करेंगे। और फिर हमारे पास फर्मट लिटिल थ्योरम है जिसमें हमने लिखा था कि if P is prime number and A is positive integer. तो स्टेटमेंट क्या थी फर्मट लिटिल थ्योरम की? फर्मट लिटिल थ्योरम ये थी कि ए की power P congruous to A mod P। देखें यहाँ पे जो पावर होगी वही आपके पास उसका मॉड होगा जो प्राइम नंबर है। तो देखें यहाँ बेस में क्या है, इंटीजर है, तो वही आपके पास आएगा कॉन्ग्रुअस ए, यानी रिमाइंडर में आपके पास क्या आएगा, ए। तो यहाँ पे देखें हमारे पास जो मैंने लिया यहाँ पे ए, हमारे पास ए की power P whole power Q, जो हमारे पास मॉड है वो क्या है, क्यू। अब आप देखें ये जो ए की पावर पी है, ए की पावर पी ये हमारे पास यहाँ पे इंटीजर है और जो क्यू है ये हमारे पास प्राइम नंबर है। तो आपने क्या लिखा था, अब आप देखें ये सारा काम कर रहा है ए का। थ्योरम क्या था, ए की power p congruous to a mod p। अब आप देखें ये किसका काम कर रहा है, पी का। देखें ये पी पी के इक्वल है और ये सारा किसका काम कर रहा है, ए का। तो आंसर क्या आएगा, ए की पावर पी। तो देखें मैंने लिखा है ए की power p whole power q congruous to a की पावर पी मॉड क्यू, ये स्टेटमेंट के मुताबिक। अब आप देखें आपके पास गिवन है बेटा, आपके पास गिवन है कि ए की power p congruous a mod q, a की power p congruous a mod q। अब आप देखें ए की पावर पी की जगह पे हम क्या पुट कर देंगे, ए, इसकी जगह पे क्या आ गया हमारे पास ए, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, ए की power p q is equal to a। तो देखें इस इक्वेशन को आप कैसे लिख लिख सकते हैं, क्यू डिवाइड क्या करते हैं, डिवाइड में से रिमाइंडर को माइनस कर दें, ए की power p q minus a। देखिए मैंने लिखा क्यू डिवाइड ए की power p minus q minus q, इसको मैंने बोल दिया इक्वेशन नंबर वन। सेकंड देखें हम लिख सकते हैं ए की power q whole power p, हमारे पास मॉड क्या है पी। तो देखें आपके पास जो थ्योरम था एफ एल टी थ्योरम यानी फर्मट लिटिल थ्योरम, ए की power p congruous to a mod p। अब आप देखें यहाँ आपके पास मॉड क्या है पी, जो पी आपके पास है ये क्या है प्राइम नंबर। तो इसके मुताबिक देखें ये पी पी के इक्वल है और ये सारा किसका काम कर रहा है ए का, तो क्या आएगा ए की पावर क्यू, ए की इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, q p congruous to a की पावर क्यू। ये देखें ए की पावर क्यू किसके बराबर है ए के, हमें गिवन है ए मॉड पी। इसको बोल दें, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं पी डिवाइड, डिवाइड में से रिमाइंडर को माइनस कर दें, A P Q minus A, इसको बोले इक्वेशन नंबर टू। देखें क्यू भी ए की power p minus p q minus a को डिवाइड करता है और पी आल्सो डिवाइड ए की power p q minus a। तो आपने पढ़ा था थ्योरम प्रीवियस लेक्चर्स में कि if a divide c and b also divide c, और हमारे पास कंडीशन थी कि ए और बी क्या हो रिलेटिवली प्राइम। तो देखें then आपने साबित किया था a b also divide c। ये जो हमारे पास जो स्टार्टिंग में लेक्चर थे वहाँ पे हमने ये पढ़ा था थ्योरम। अब आप देखें हमारे पास पी क्यू डिवाइड ए की power p q minus a और Q also divide a की power P Q minus A। देखें ये इसको बिलोंग करता है और ये इसको बराबर है। अब आप देखें जो आपके पास P और Q है वो क्या है, रिलेटिवली प्राइम। ये A है और ये क्या है, B है, तो फिर मस्ट है P Q also divide A की power P Q minus A। तो बेटा हम इसको लिख सकते, इसको ऐसे लिखते हैं क्यों, क्योंकि ये क्या है मॉड, तो लिखेंगे mod P Q mod P Q, ये हमारे पास क्या है डिवाइडेंड, डिवाइडेंड ए की power P Q congruous to, ये हमारे पास क्या होता है रिमाइंडर, रिमाइंडर क्या आ गया ए। तो देखें यही हमने साबित करना था, ये वेरी वेरी important theorem है। नेक्स्ट हमारे पास है Euler generalization of Fermat Little theorem. इसकी जस्ट आपके सिलेबस में स्टेटमेंट है, for each integer n greater equal to one we define a number phi of n as phi of one is equal to one and if n greater than one phi of n the number of positive integer which does not exceed n। जो आपके पास n है वो पॉजिटिव इंटीजर हो और जो n है वो कभी भी, जो आपके पास इंटीजर है वो कभी भी n से एक्सीड नहीं करेगा। को प्राइम टू n। दस हमारे पास फंक्शन डिफाइन है phi n to n is the function known as Euler phi function. हमारे पास वेरी वेरी important theorem है Euler's theorem. Let a and m greater than zero be integer such that a व m is equal to one। जब हम लिखते हैं a व m is equal to one, इसका मतलब a and m are relatively prime। इसका मतलब कि a और जो m है इसका जो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर वो वन है। Then a की power phi of m congruous to one mod m। तो मैं मैंने प्रूफ केस नंबर वन मैंने लिया if m is equal to one। अगर आप देखिए जस्ट आपके पास स्टेटमेंट है फाई ऑफ एन, आपके पास n की वैल्यू क्या हो वन, तो phi of one is equal to क्या होगा one. Then phi of m is equal to one and हमारे पास मैंने साबित करना है ये किसके बराबर है वन के, तो ए की power phi of m mod हमारे पास क्या है m। तो देखें हमारे पास जो फाई ऑफ एम है इसकी पावर क्या है, वो इसकी वैल्यू क्या है वन, तो ए की पावर वन, तो ए की power phi of m congruous to a mod m। तो देखें अब यहाँ देखें जो हमारे पास ए एम और दोनों का जो रिलेटिवली प्राइम है वो क्या है वन। अगर हमारे पास मॉड जो दिया हुआ एम उसकी वैल्यू हमने क्या ली वन, तो इसका मतलब हमारे पास मॉड क्या हो गया वन। तो देखें ये उसी वक्त ए डिवाइड होगा, वन पे डिवाइड होगा जब ए की वैल्यू क्या हो वन। तो आपको पता है कि अगर मैं इसको इसमें से माइनस करूं तो one divide a minus one, तो इसका मतलब हमारे पास ए की पॉसिबिलिटी होगी कि जो ए की वैल्यू है वो क्या हो वन, तो उसी वक्त मॉड वन इसको क्या करेगा डिवाइड। तो देखें मैंने लिख दिया one divide a minus one. Next देखें, then we may suppose that m greater than one, let a one a two up to so on a five of m be R R S का मतलब है reduced residual system mod m। इसकी हमने डेफिनेशन चैप्टर नंबर वन में पढ़ी थी। क्या है, consider a a one a into a two up to so on a into a of m। मैंने क्या क्या दिया, a one a two a three up to so on a five of m। मैंने क्या किया, मैंने इस पूरे फैक्टर को ए से मल्टीप्लाई कर दिया, a into a one a into a two a into a three up to so on a into a five of m। तो यहाँ हमारे पास जो आई है वो लाई करेगा वन से five of m, one two three i। तो मैं इसको इसको बराबर किससे लिखूंगा आई के। इसको मैं लिख सकता हूँ ए, ए कहाँ से वेरी है वन से लेकर एम तक, a I not congruous not equal to zero mod m। तो यहाँ पे मैंने केस नंबर वन कंसीडर किया, if a into a I congruous to zero mod m। अब जब आप लिखते हैं a into a I congruous to zero mod m, क्या मतलब m also divide a into a I। यहाँ पे हमारे पास m और a क्या है रिलेटिवली प्राइम, तो मस्ट है कि m also divide a i। आगे लिखा हुआ है which is impossible a as a one a two up to so on a five of m is a reduced residual system mod m। We will be sure that I not equal to j, I less than one, j less than equal to phi of m। आगे मैंने लिखा रेजिडुअल की definition, a a I not congruous to a a j mod of m। For contrary condition, मैंने इसका उलट सपोज कर लिया, फॉर कंट्रेरी कंडीशन यानी उलट सपोज करना, उलट लेकर हल करना। फॉर कंट्रेरी कंडीशन मैंने बोला a into a I congruous to a into a j mod m। इसका क्या मतलब, m divide, divide में से रिमाइंडर को माइनस कर दें, a into a I minus a into a j।
M divide यहाँ से ए कॉमन ले लें, a i minus a j, तो इसका मतलब ये इसका क्या है, मल्टीपल। तो अगर मल्टीपल है तो m also divide a i minus a j, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, a i congruous to a j mod m which is contradiction. हमने तो पढ़ा था कि a i not congruous to a j, तो हमारे पास a i is equal to a j which is impossible. Then a into a one, a into a two up to so on, a into a phi are phi of m mutually incongruent integers a one a two up to so on, a phi of m is a reduced residue system mod m, one less than equal to I, I less than equal to phi of m, then there exists an integer j lies between one से phi of m such that, ये देखें reduce residue system की डेफिनेशन क्या थी, a into a i congruous to a j mod m। देखें जब हम i की वैल्यू वन पुट करेंगे, a into a one congruous to a one, जब हम j i और j की वैल्यू टू लेंगे, a into a two congruous to a two up to so on, कहाँ तक जाएंगे हम, इसकी value phi of m, a into a phi of m is equal to a phi of m। तो आप लेफ्ट को लेफ्ट से मल्टीप्लाई कर दें और राइट साइड को राइट साइड से मल्टीप्लाई कर दें, a into a one dot a into a two dot, आप लेफ्ट साइड को लेफ्ट साइड मल्टीप्लाई करते हैं, up to so on a into a phi of m congruous to a one a two multiply करें आपस में up to so on a phi of m mod m। अब आप देखें ए आपके पास कितने टाइम आ रहा है, फाइव ऑफ एम, तो मैं इसको क्या लिखता हूँ, a phi of m, a one a two up to so on a phi of m congruous to a one a two up to so on a phi of m mod m। देखें ये सेम कैंसल, तो a phi of m is equal to one mod m। तो देखें यही हमने साबित करना था कि a phi of m congruous to one mod m। Next हमारे पास है exercise thirteen, question number one, find the remainder forty one की power seventy five is divided by three. तो देखिए मैंने साबित करना है कि फोर्टी वन की पावर सेवेंटी फाइव का जो जो इसका सॉरी इसका जो मैं रिमाइंडर फाइंड करना है मैंने इसका, और मॉड हमें क्या दिया गया है थ्री, ये रिमाइंडर की वैल्यू मैंने फाइंड आउट करनी है। तो देखें जो आपके पास फर्माट लिटिल थ्योरम था वो था ए की power p congruous to a mod p। तो p यहाँ पे आपके पास क्या था, प्राइम नंबर। तो फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ मैं फोर्टी वन की power three congruous to forty one mod three. इस डेफिनेशन के मुताबिक देखें यहाँ थ्री क्या है, प्राइम नंबर। थ्री हमारे पास क्या है, प्राइम नंबर, सेम हो थ्री थ्री। अब आप देखें ये पी पी है तो आंसर क्या आएगा आपके पास ए। तो देखें आंसर क्या आ गया फोर्टी वन। तो मैं इसका इस्तेमाल करूंगा इसलिए मैंने इसको पहले लिख लिया। तो हमारे पास फोर्टी वन की पावर सेवेंटी फाइव का मैंने रिमाइंडर फाइंड करना है। तो देखें मैं इसको लिख सकता हूँ फोर्टी वन की power three whole power twenty five. तो आप देख लें ट्वेंटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई किया जाएगा सेवेंटी फाइव। तो इसको मैं मज़ीद लिख सकता हूँ। देखें आगे मेरे पास गिवन है कि फोर्टी थ्री फोर्टी वन की पावर थ्री किसके बराबर है, फोर्टी वन के। तो इसकी जगह पे फोर्टी वन की पावर थ्री को मैं लिख सकता हूँ forty one whole power twenty five. और इसको क्योंकि हमारे पास जो मॉड है वो थ्री है, मॉड क्या है थ्री, तो बेटा फोर्टी वन को आप थ्री पे डिवाइड करें, थ्री वन ज़ार थ्री क्या आ गया इलेवन, थ्री नाइन ज़ार नाइन, तो क्या आ गया हमारे पास टू। तो देखें हमारे पास जो रिमाइंडर आया वो क्या आया टू। तो बेटा आप कैसे लिखते हैं, फार्मूला क्या होता है आपके पास, dividend congruous to remainder into mod. देखें डिवाइडेंड आपके पास क्या है forty one, congruous to remainder क्या है टू, और मॉड बेटा आपके पास क्या है थ्री। तो देखें इस फोर्टी वन की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ टू। तो लिखें टू की पावर फोर्टी फाइव मॉड थ्री। अब आप नेक्स्ट देखें इसको मैं लिख सकता हूँ टू की पावर ट्वेंटी फाइव को मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी फोर प्लस वन। तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है टू की power twenty four into two की पावर वन, साथ लिखते जाएं मॉड थ्री मॉड थ्री। तो देखें ट्वेंटी फोर को बेटा टू की टू की पावर ट्वेंटी फोर है, इसको मैं लिख सकता हूँ टू की पावर टू और पावर ट्वेल्व। तो टू की पावर टू को मैं लिख सकता हूँ फोर की पावर ट्वेल्व। तो इसको लिखें कांग्रेस टू फोर की power twelve into two mod three. आप क्या करें, ये बड़ी रकम है, फोर को डिवाइड करें थ्री पे, फोर को थ्री पे डिवाइड कर वन, तो क्या आ गया रिमाइंडर हमारे पास वन, तो रिमाइंडर हमारे पास वन आ गया। तो फार्मूला क्या था, dividend is equal to remainder. देखें डिवाइडेंड क्या है फोर, कांग्रेस रिमाइंडर क्या है वन, मॉड क्या है थ्री। तो देखें फोर की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ वन, यहाँ लिखें फोर की जगह पे वन, क्या आएगा वन की power twelve into two, one की पावर कुछ भी हो आंसर क्या आ गया वन, हमारे पास रिमाइंडर क्या आ गया टू, मॉड क्या है थ्री। इसका मतलब जब मैंने फोर्टी फोर्टी वन की पावर सेवेंटी फाइव को मैंने सॉल्व किया, उसका रिमाइंडर क्या आया टू, मॉड क्या है थ्री। तो मैंने क्या फाइंड करना था रिमाइंडर। तो देखें फोर्टी वन की पावर सेवेंटी फाइव का रिमाइंडर हमारे पास क्या आ गया टू, मॉड क्या है थ्री। तो मैंने रिमाइंडर फाइंड करना था, रिमाइंडर मेरे पास आ गया टू। और बेटा जो दूसरी पार्ट है वो आप खुद करेंगे, वो है फोर सेवेंटी थ्री की power thirty eight divided by five. तो देखिए मैंने सॉल्व किया हुआ है, तो आप इसको एक नज़र देख लें और ये जो है ये आप बेटा खुद सॉल्व करेंगे। अगर कोई इशू हो तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। ये वेरी वेरी important lecture को अच्छे तरीके से आप तैयार करें।